हेलो, इस वीडियो में हम not logical function के बारे में जानेंगे। तो not logical function जो होता है ये ट्रू को फॉल्स में चेंज करता है और फॉल्स को ट्रू में चेंज करता है। तो जो रिजल्ट if function में आता है वही रिजल्ट not function में उल्टा हो जाता है। तो इसको हम यहाँ पे करेंगे। तो ये हमारे पास यहाँ पे डेटा दिया गया है जिसमें कि सीरियल नंबर यहाँ पे लिखा हुआ है, रो नंबर है, नेम है, परसेंटेज है। और यहाँ पे हम करेंगे if function use करेंगे और यहाँ पे not function यहाँ पे अप्लाई करेंगे। यहाँ पे इसको समझने के लिए not function को, तो सबसे पहले हम यहाँ पे if function के ज़रिए यहाँ पे पास फेल ये निकालेंगे यहाँ पे। तो इसको if function को यहाँ पे यूज़ करेंगे। तो इसको यूज़ करने के लिए यहाँ पे क्लिक किया, इसके बाद इक्वल टू ये लिखा, लिखने के बाद यहाँ पे if formula लगाएंगे, इफ़ ये लिखा, इसके बाद यहाँ पे डबल क्लिक किया। डबल क्लिक करने के बाद यहाँ पे लॉजिकल टेस्ट आ जाएगा। लॉजिकल टेस्ट में यहाँ पे हमने क्या टेस्ट करना है, ये वैल्यू ये टेस्ट करनी है। तो डी थ्री ये सेल नेम यहाँ पे आ जाएगा। इसके बाद यहाँ पे कंडीशन आगे लगानी है कि जिसकी 35 या 35 के बराबर है वो यहाँ पे पास शो करवाए और जिसके कम है वो यहाँ पे हमें फेल शो करवाए। तो इसको देखने के लिए यहाँ पे कंडीशन लगाएंगे D three is greater than equal to यहाँ पे 35 ये लिखा। लिखने के बाद ये लॉजिकल टेस्ट यहाँ पे हो गया। इसके बाद यहाँ पे कोमा लगाएंगे। कोमा लगाने के बाद आगे दिया हुआ है वैल्यू if true, यहाँ पे हम टेक्स्ट पास शो करवाएंगे। तो इसको टेक्स्ट को स्टार्ट करने के लिए डबल कोट में इसको स्टार्ट करेंगे। डबल कोट लिखा, लिखने के बाद यहाँ पे लिखेंगे पास, पास लिखा, लिखने के बाद डबल कोट को बंद करेंगे। इसके बाद ये फर्स्ट रिजल्ट यहाँ पे हो गया, या इसके बाद यहाँ पे कोमा लगा हुआ है, कोमा लगाएंगे। इसके बाद जो सेकंड रिजल्ट है यहाँ पे वैल्यू if false, यहाँ पे हम लिखेंगे डबल कोट में फेल। तो डबल कोट स्टार्ट किया, इसके बाद यहाँ पे फेल लिखेंगे, ये फेल लिखा, डबल कोट को बंद करेंगे और ब्रैकेट को बंद करेंगे। तो ये हमने यहाँ पे if formula use कर दिया है। इसके बाद जब हम एंटर प्रेस करेंगे तो यहाँ पे जिसके परसेंटेज 35 या 35 से ज़्यादा है वो हमें यहाँ पे पास शो करवाएगा और जिसकी 35 या 35 से कम है वो यहाँ पे फेल शो करवाएगा। तो इसको यहाँ पे एंटर प्रेस करते हैं। ये एंटर प्रेस किया तो ये देखो यहाँ पे फर्स्ट में आ गया ये पास।
तो ये जो परसेंटेज है यहाँ पे 92 है, 35 या 35 से ज़्यादा है। अब अगले के लिए चेक करेंगे और उससे अगले के लिए कि यहाँ पे क्या आता है, यहाँ पे क्लिक करेंगे और इसको नीचे यहाँ पे ड्रैग करेंगे। ये ड्रैग किया तो ड्रैग करने के बाद ये देखो जिसके मार्क्स यहाँ पे 35 से ज़्यादा या 35 है वो यहाँ पे पास शो करवा रहा है। और ये देखो 32 है यहाँ पे कि यहाँ पे ये जो 32 है ये कंडीशन को पूरी नहीं कर रहा है, ये मार्क्स 35 से कम है तो यहाँ पे ये कंडीशन पूरी नहीं कर रहा है, तो यहाँ पे ये फेल आ गया है। इसके बाद अगला देखो ये फेल, ये 30 नंबर है ये, तो ये भी यहाँ पे फेल शो कर रहा है। तो ये हमें इफ फंक्शन के ज़रिए ये सही रिजल्ट आ रहा है। अगर इसके उल्टा हमने करना है कि जहाँ पे पास है वहाँ पे फेल करना है और जहाँ पे फेल है वहाँ पे पास करना है, तो ये हम not function के ज़रिए कर सकते हैं। हम यहाँ पे क्लिक करेंगे, इक्वल टू लिखा, लिखने के बाद यहाँ पे इफ कंडीशन लगाएंगे, इफ लिखा, इफ लिखने के बाद यहाँ पे डबल क्लिक किया, यहाँ पे इफ आ गया। इसके बाद यहाँ पे नॉट लिखेंगे, ये नॉट ये लिखा, इसके बाद ये नोट यहाँ पे आ जाएगा, यहाँ पे डबल क्लिक किया, ये नोट यहाँ पे आ गया। आने के बाद हम यहाँ पे कंडीशन लगाएंगे जो हमने यहाँ पे इफ कंडीशन में लगाई थी, सेम कंडीशन यही हमने यहाँ पे लॉजिकल टेस्ट में लिखनी है। तो यहाँ पे लिखेंगे, ये सेल सेलेक्ट करेंगे, ये सेल नेम यहाँ पे आ जाएगा। इसके बाद आगे हमने इफ कंडीशन यहाँ पे लगाई थी D three is greater than equal to thirty five, यही हम सेम यहाँ पे लिखेंगे, D three is greater than equal to thirty five, ये लिखा। लिखने के बाद ये ब्रैकेट है, इसको यहाँ पे बंद करेंगे, ये बंद की, बंद करने के बाद कोमा लगाएंगे, कोमा लगाने के बाद यहाँ पे आ गया वैल्यू इफ ट्रू और दूसरी में है वैल्यू इफ फॉल्स, ये दो यहाँ पे रिजल्ट है, ये निकालने हैं हमने। तो यहाँ पे लिखेंगे पहले पास, डबल कोट स्टार्ट किया और यहाँ पे लिखा पास, पास लिखने के बाद डबल कोट बंद किया, बंद करने के बाद फिर यहाँ पे कोमा लगाएंगे, ये देखो कोमा है इसके बाद तो कोमा लगाया, कोमा लगाने के बाद डबल कोट स्टार्ट किया और दूसरे रिजल्ट में लिए हम लिखेंगे फेल, ये फेल लिखा, फेल लिखने के बाद डबल कोट बंद किया, बंद करने के बाद ब्रैकेट यहाँ पे ओपन है तो इस ब्रैकेट को यहाँ पे बंद करेंगे, ये ब्रैकेट बंद की, बंद करने के बाद एंटर प्रेस करेंगे। तो एंटर प्रेस करने के बाद ये देखो रिजल्ट में हमें क्या शो कर रहा है, यहाँ पे इफ फंक्शन में ये पास शो कर रहा है तो नॉट में ये फेल शो कर रहा है। तो बिल्कुल ही इसके उल्टा होगा ये, यहाँ पे पास है तो यहाँ पे फेल, जहाँ पे फेल है, जैसे यहाँ पे फेल है तो यहाँ पे पास आएगा। इसको देखने के लिए हम यहाँ पे क्लिक करेंगे और इसको नीचे ड्रैग करेंगे, ये देखो ड्रैग किया, तो ड्रैग करने के बाद अब देखो यहाँ पे ये फेल था तो यहाँ पे ये पास आ रहा है।
और जहाँ पे पास है वहाँ पे फेल आ रहा है। ये देखो यहाँ पे पास है तो यहाँ पे फेल आ रहा है। इफ फंक्शन के बिल्कुल ही अपोजिट ये फंक्शन काम करता है। तो इस तरह से हम इसको निकाल सकते हैं not function को। तो इस वीडियो में हमने not function के बारे में जाना। अगर आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ सब्सक्राइब माय चैनल. धन्यवाद।